movie का स्टार्ट एरीज और माछा नामी दो बचपन के दोस्तों से होता है, जो अब तक हाई स्कूल में होके भी साथ हैं। एक दिन स्कूल में उन्हें एक खूबसूरत सी लड़की नज़र आती है, जिसे देखते ही एरीज को पहली नज़र में ही प्यार हो जाता है। तभी एकदम वो लड़की इनके पास आके प्रिंसिपल ऑफ़िस का रास्ता पूछती है। एरीज उसे देख बिल्कुल ब्लैंक हो जाता है, पर माछा उसे संभाल लेती है, जिस पर वो दोनों उसे रास्ता बताते हैं। एरीज तो उस लड़की के बारे में सोचना छोड़ ही नहीं पाता, जैसे उसे पहली नज़र में ही प्यार हो गया हो। फिर उसे पता चलता है कि उस लड़की का नाम नॉर्मा है। एक दिन जब एरीज अपने भाई लियो से मिलने बास्केटबॉल कोर्ट जाता है तो वहाँ नॉर्मा भी अपनी फ्रेंड के साथ आती है। उधर एरीज पर रिवील होता है कि नॉर्मा उसके बड़े भाई की गर्लफ्रेंड है। होती भी क्यों ना, लियो एक हैंडसम और पॉपुलर लड़का था। कोई भी लड़की उस पे अपना दिल हार सकती थी, पर इस सबसे एरीज की लव स्टोरी तो शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाती है और वो बेचारा अपना जख्मी दिल लिए वहाँ से चला जाता है। रात डिनर पे एरीज लियो से नॉर्मा के बारे में उसकी फीलिंग्स जानने की कोशिश करता है, क्योंकि वो जानता था उसका भाई एक प्ले बॉय से ज़्यादा कुछ नहीं है। लियो उसे बताता है कि शुरू में तो नॉर्मा सिर्फ़ उसके लिए उसके पास्ट रिलेशन से मूव ऑन करने का एक ज़रिया थी, पर अब वो असल में उसे पसंद करने लगा है। उस रात के बाद एरीज नॉर्मा को भुलाने की कोशिश करने लगता है, पर ये काम इतना आसान नहीं था। एक तो वो लोग एक ही स्कूल में थे, ऊपर से नॉर्मा उसके भाई की गर्लफ्रेंड थी। सिर्फ़ यही नहीं, उनका कपल स्कूल और इंस्टाग्राम में सबसे पॉपुलर भी था, इसीलिए बेचारे एरीज को हर जगह उसे देखना पड़ता है और इससे सिर्फ़ और सिर्फ़ उसके जख्म हरे ही हो रहे थे। एक दिन स्कूल के किसी फ़ंक्शन के लिए ये सब तैयारियाँ कर रहे थे, तभी लियो एरीज को कॉल करके उसे नॉर्मा से बात करने को कहता है, क्योंकि नॉर्मा और लियो के बीच किसी लड़ाई की वजह से नॉर्मा लियो को इग्नोर कर रही थी। जब एरीज नॉर्मा से बात करने जाता है तो एकदम नॉर्मा की नोज़ से खून निकलना शुरू हो जाता है। नॉर्मा की ये हालत देख उसकी बेस्ट फ्रेंड मार्गो और एरीज उसे वॉशरूम तक ले जाते हैं, जहां नॉर्मा की नोज़ से खून निकलना बंद हो जाता है। इन्हें लगता ही है कि वो अब ठीक हो चुकी है कि तभी वो बेहोश होके गिर जाती है। नॉर्मा को फौरन हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां डॉक्टर उसका एक्सरे करते हैं, पर उन्हें कुछ समझ नहीं आता। नॉर्मा उसे बताती है कि कुछ तो मसला चल रहा है, क्योंकि कुछ टाइम से उसकी बॉडी पे अजीब रैशेस भी हो रहे हैं। इस पर डॉक्टर उसे एडमिट कर लेते हैं। वहाँ उसे लियो और एरीज भी मिलने आते हैं। नॉर्मा उन्हें बताती है कि वो सिर्फ़ स्कूल के वॉशरूम में अच्छा फील करती है, सिर्फ़ वहीं उसकी ना तबीयत खराब होती है ना बेहोशी फील होती है। इस पर एरीज स्कूल के वॉशरूम को अपनी दोस्त माछा के साथ चेक करने लगता है। वहाँ तो उसे कुछ समझ नहीं आता, पर घर आके जब वो इंटरनेट पे रिसर्च करता है तो थोड़ी मेहनत के बाद उसे एक बीमारी का पता चलता है, जिसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक हाइपर सेंसिटिविटी कहा जाता है, जिसका मतलब ये है कि नॉर्मा को फोन्स और ऐसी डिवाइसेस से निकलने वाली रेज से एलर्जी है। उनके पास होने पर नॉर्मा की हालत खराब होने लगती है। यही वजह है कि वो वॉशरूम में अच्छा फील करती है, क्योंकि वहाँ सिग्नल्स नहीं आते। एरीज जब इस सब के बारे में नॉर्मा की मदर को बताता है तो वो कहीं ना कहीं एरीज की बात समझ जाती हैं। वो बताती हैं कि नॉर्मा के रूम में भी सिग्नल्स नहीं आते। यही वजह है कि वो वहाँ आराम से सो पाती है। लेकिन डॉक्टर को नहीं लगता कि नॉर्मा को ऐसी कोई बीमारी है। उसके हिसाब से तो ऐसी कोई बीमारी एग्जिस्ट ही नहीं करती। पर अगर ऐसा कुछ है भी तो उनके पास इसका कोई इलाज नहीं है। नॉर्मा की फैमिली हर कोशिश करती है, पर उसकी हालत में कोई बेहतरी नहीं आती है। वहाँ लियो नॉर्मा के लिए परेशान अपने एक बहुत ही ज़रूरी बास्केटबॉल मैच में बहुत बुरा परफॉर्म करता है। आखिर में वो तंग आके एरीज के सामने कन्फेस करता है कि उसके लिए नॉर्मा से ज़्यादा अपना बास्केटबॉल करियर ज़रूरी है। उसे इस बात पे गिल्टी तो फील होता है, पर उसे यही ठीक लगता है। नॉर्मा की बिगड़ती हालत को देखते हुए उसके माता पिता उसे उसके ग्रैंडमा के घर भेजने का फैसला करते हैं, जो कि टाउन से दूर माउंटेन्स पे है, जहाँ ना वाईफाई है और ना ही कोई और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। इस उम्मीद के साथ कि वहाँ जाके उसकी हालत बेहतर हो जाएगी। नॉर्मा को इस बात की तो बहुत खुशी थी कि वहाँ वो अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा वक्त गुजार पाएगी, पर उसे डर था कि लियो इस लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन को चला नहीं पाएगा और उसका ब्रेकअप हो जाएगा। सीन्स स्कूल पे शिफ्ट होते हैं, जहाँ मार्गो जो नॉर्मा की बेस्ट फ्रेंड थी, उसकी पीठ में छुरा मारते हुए ऐसे अचानक उसके स्कूल छोड़ने की बात को गलत तरीके से सबके आगे रखते हुए उन्हें कहने लगती है कि नॉर्मा प्रेग्नेंट हो गई थी, इसीलिए उसने स्कूल छोड़ दिया। माचा को इस बारे में पता चल जाता है तो वो सीधा एरीज को जाके मार्गो की हरकतें बताती है। लियो ने नॉर्मा से वादा किया था कि वो उसे वीकेंड पे ज़रूर मिलने आएगा, पर जाते वक्त वो बीच में रास्ता भूल जाता है और आगे बढ़ने के बजाय वापस घर चला जाता है, जबकि एरीज और माचा नॉर्मा की मॉम के साथ उससे मिलने जाते हैं, जिस पर वो आराम से वहाँ पहुँच जाते हैं। अगली सुबह लियो नॉर्मा से मिलने जाने के बजाय अपनी बास्केटबॉल प्रैक्टिस को अहमियत देता है और बेचारी नॉर्मा उसका इंतज़ार करती रह जाती है। इस सबसे नॉर्मा का दिल बहुत टूट जाता है। एक हफ़्ते से ऊपर हो चुका था, उसका लियो से कोई कांटेक्ट नहीं हुआ था, क्योंकि वहाँ ना फ़ोन के सिग्नल्स थे ना वाईफाई। ऐसे ही टाइम गुजरता गया, पर लियो नॉर्मा से मिलने नहीं आया। इस बार एरीज जब आता है तो वो नॉर्मा के लिए टिन फॉइल हैट बना के लाता है, जो उसके हिसाब से इन वेव्स को नॉर्मा से दूर रखेगी। नॉर्मा को एरीज की ये सारी एफर्ट्स अच्छी तो लग रही थी, पर अगर ये सब उसके लिए उसका बॉयफ्रेंड कर रहा होता तो उसे ज़्यादा खुशी होती। रात को एरीज और माचा नॉर्मा को मार्गो की चैट पढ़ाते हैं, जिसमें वो नॉर्मा का मज़ाक बना रही थी। नॉर्मा को इस बात पे बहुत गुस्सा आता है और वो उसे सबक सिखाने का फैसला करती है। एरीज को इनका प्लान थोड़ा अजीब लगता है, पर वो नॉर्मा की खातिर सब करने को तैयार हो जाता है। ये लोग एरीज को मार्गो की तरह तैयार करके उसकी और नॉर्मा की पीछे से पिक्चर्स लेते हैं, जिन्हें माचा एक ग्रुप चैट को हैक करके वहाँ डाल देती है। असल में ये लोग सबको दिखाना चाहते थे कि मार्गो के कहने पर नॉर्मा ने अपना एबॉर्शन करवा लिया है, जो प्लान काम भी करता है और सब मार्गो को एक बच्चे की जान लेने की वजह से हेट करने लगते हैं। पर ये प्लान बाद में इनके गले पड़ जाता है, जब स्कूल में सब असल में यकीन करने लगते हैं कि नॉर्मा ने एबॉर्शन करवा लिया है। इस पर लियो हफ्तों बाद ही सही नॉर्मा से मिलने जाता है। नॉर्मा तो उसे देख खुशी से पागल हो जाती है, पर लियो की फीलिंग्स कुछ अलग थी। वो नॉर्मा को बताता है कि उसकी बास्केटबॉल टीम और कोच ने भी ये एबॉर्शन पोस्ट देख ली है। अब अगर उन्हें लगा कि लियो ने नॉर्मा को एबॉर्शन के लिए मजबूर किया है तो इस तरह लियो का सारा बास्केटबॉल करियर तबाह हो सकता है। लियो नॉर्मा की इस हरकत की वजह से उस पर बहुत गुस्सा होता है। नॉर्मा के बहुत समझाने पर भी वो उसकी एक नहीं सुनता और उससे ब्रेकअप करता वहाँ से वापस चला जाता है। नॉर्मा का तो दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता है। उसकी तो सारी जिंदगी जैसे रुक सी जाती है। ना वो ठीक से कुछ खाती है और ना ही सोती है, जिसकी वजह से उसकी तबीयत फिर बिगड़ने लगती है। ये देखते हुए नॉर्मा की ग्रैंड माँ उसे बहुत समझाती है और लियो को लेटर लिख के माफी मांगने को कहती है। नॉर्मा ऐसे ही करते हुए अपने दिल का हाल एक लेटर में लिख के लियो को भेजती है, जो उसे मिल तो जाता है, पर वो उसे खोलने के बजाय अपनी मेड को लेटर फेंकने का कह देता है। एरीज जो ये सब देख रहा था, खुद ही लेटर पकड़ के पढ़ता है। उसे नॉर्मा के लिए बहुत बुरा लगता है, इसीलिए वो लियो की जगह नॉर्मा को लेटर लिख देता है ताकि वो बेहतर फील कर सके। ये प्रोसेस यहाँ रुकता नहीं है, बल्कि यहाँ से शुरू हो जाता है। एरीज लियो बने नॉर्मा को रोज लेटर लिखना शुरू हो जाता है। नॉर्मा इन लेटर्स की वजह से लियो को पहले से भी ज्यादा प्यार करने लगती है, इस बात से अनजान कि वो लेटर्स तो एरीज लिख रहा है। एक दिन एरीज और माचा फिर नॉर्मा से मिलने जाते हैं तो तीनों साइकिलिंग के लिए जाते हैं, जहां रास्ते में इन्हें कुछ बच्चे स्ट्रिंग फोन के साथ खेलते नजर आते हैं। ये तीनों भी उनसे फोन्स लेके ट्राई करने लगते हैं, पर वो काम नहीं करते। ये देखते हुए एरीज नॉर्मा से अपने प्यार का इजहार कर देता है। वो खुल के उसे अपनी फीलिंग्स बताता है, पर नॉर्मा कुछ भी सुन नहीं पाती। उसके बाद ये सब एक ब्रिज पे पहुंचते हैं, जिसकी दूसरी तरफ विलेज खत्म हो जाता है। वहाँ एक क्लिफ है जो नॉर्मा देखना चाहती है, पर अपनी हालत की वजह से वहाँ जा नहीं सकती। एरीज उसे वहाँ जाने को फोर्स करता है ताकि ये लोग देख सकें कि टिन फॉइल काम करता है कि नहीं। वहाँ जाके कुछ टाइम के लिए तो नॉर्मा बिल्कुल ठीक फील करती है, पर फिर एकदम उसकी नोज से खून निकलने लगता है। ये देखते हुए ये सब फौरन वापस घर आते हैं ताकि नॉर्मा की तबीयत मजीद बिगड़ न जाए। घर पहुँच के एरीज इस सब के लिए खुद को जिम्मेदार समझता है, पर नॉर्मा उसे ये कहते हुए नॉर्मल करती है कि वो बिल्कुल ठीक है। अगले हफ्ते नॉर्मा का जन्मदिन है, जिसके लिए नॉर्मा की ग्रैंडमा इन सब को घर पे इनवाइट करती है। नॉर्मा चाहती है कि लियो भी उसकी बर्थडे के लिए वहाँ हो, पर ऐसा होगा कि नहीं ये वो खुद भी नहीं जानती। सीन्स एक ग्रोसरी स्टोर पे शिफ्ट होते हैं, जहाँ माचा एरीज से कहती है कि उसे नॉर्मा को सच बता देना चाहिए कि लेटर्स वो लिख रहा था। एरीज खुद भी जानता है कि नॉर्मा को सच जानने का हक है, पर वो उसे हर्ट करने से डरता है। नॉर्मा की बर्थडे पे सब आते हैं, पर उसे तो सिर्फ लियो का इंतजार था।
ये देखते हुए एरीज उसे बहाना बना देता है कि लियो रास्ते में है, थोड़ा लेट हो जाएगा। नॉर्मा जितना हो सके उसका इंतजार करने को तैयार थी। नॉर्मा की बर्थडे गिफ्ट के तौर पे एरीज एक कार लाता है जो पूरी एल्यूमिनियम कॉइल से कवर्ड थी। उसने इस सब पे मजीद रिसर्च की थी और उसे यकीन है कि ये काम करेगा। वो बस नॉर्मा को उस क्लिफ पे ले जाना चाहता था, इसीलिए एरीज नॉर्मा और माचा क्लिफ के लिए निकल जाते हैं। शुरू में तो ये सब डरे होते हैं, पर एरीज का ये आइडिया काम कर जाता है, जिस पर तीनों ही बहुत खुश होते हैं। क्लिफ पे पहुंच के तीनों साथ सनसेट देखते हैं, जहां बातों बातों में नॉर्मा इन पे रिवील करती है कि वो पायलट बनना चाहती थी, पर अब इस बीमारी के बाद उसने अपने इस ड्रीम को अपने दिल के किसी कोने में कैद कर दिया है। वापस घर पहुंच के माचा इन दोनों को कुछ टाइम के लिए अकेला छोड़ देती है ताकि एरीज नॉर्मा को लेटर्स के बारे में बता सके। वैसे तो एरीज बहुत डरा होता है, पर वो वही करता है जो सही है, यानी वो नॉर्मा को सब सच बता देता है कि लेटर्स लियो नहीं बल्कि वो लिख रहा था। ये सुन के तो नॉर्मा के पाँव के नीचे से जमीन ही निकल जाती है। उसे तो लग रहा था कि उसका और लियो का रिलेशन वापस ट्रैक पे आ रहा है, पर जब उसे पता चलता है कि लियो तो अब तक उससे नाराज है तो वो बिल्कुल खामोश हो जाती है। लेकिन घर पहुंच के उसे एक बहुत ही खूबसूरत सरप्राइज मिलता है। वहाँ लियो फ्लावर का बुके लिए उसका इंतजार कर रहा था। लियो अपनी हर गलती के लिए नॉर्मा से माफी मांगता है, जिसके बाद दोनों साथ डांस करने लगते हैं। पर नॉर्मा वैसे खुश नजर नहीं आती जैसा उसे आना चाहिए, उल्टा वो तो बस एरीज के बारे में सोच रही होती है। लियो और नॉर्मा जब भी साथ टाइम गुजारने लगते हैं, या तो लियो खामोश रहता है या अपनी बास्केटबॉल प्रैक्टिस की वजह से थका हुआ रहता है, जिस पर नॉर्मा को एहसास होता है कि उसे रियल लाइफ लियो के बजाय लेटर्स वाला लियो ज्यादा पसंद था, यानी उसे एरीज पसंद है, पर अभी वो इस चीज को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थी। एक दिन स्कूल में एक लड़की एरीज के पास आके उसे लियो को मैसेज देते हुए कहती है, वो एरीज से रिक्वेस्ट करती है कि लियो को उसकी कॉल्स उठाने को कहे। एरीज जब पूछता है कि वो लियो की क्या लगती है तो वो बताती है कि वो लियो की गर्लफ्रेंड है, जो सुन के एरीज परेशान हुए सीधा लियो को कन्फ्रंट करने जाता है, जिस पर लियो एक्सेप्ट करता है कि उसने नॉर्मा से ब्रेकअप के फौरन बाद ही उस लड़की को डेट किया था, क्योंकि वो बहुत अपसेट था और उसे सहारा चाहिए था। पर एरीज लियो की इस बात से कन्विंस नहीं होता और उसे नॉर्मा को सब सच बताने को कहता है। इसीलिए अगले दिन दोनों भाई नॉर्मा से मिलने जाते हैं। एरीज दोनों को अकेला छोड़ देता है ताकि लियो नॉर्मा को सच बता सके, पर लियो में अपनी गलती एक्सेप्ट करने की हिम्मत नहीं थी। फिर ये तीनों वॉक पे जाते हैं, जहाँ एकदम एक बटरफ्लाई एरीज के शोल्डर पे आके बैठ जाती है। नॉर्मा और लियो उसकी पिक्चर लेने लगते हैं। तभी नॉर्मा लियो के फोन में उसकी गर्लफ्रेंड के साथ पिक्चर देख लेती है। जब वो लियो से इस बारे में पूछती है तो लियो उसे दोस्त बोल के फौरन फोन रख देता है। नॉर्मा को यकीन नहीं आता, इसीलिए वो एरीज को सच बताने का कहती है, पर एरीज भी अपने भाई का साथ देते हुए उसे सच नहीं बताता, जिस पर नॉर्मा उन दोनों से नाराज हुए वहाँ से चली जाती है। घर पहुँच के एरीज लियो को अपनी गलती मान के नॉर्मा से माफी मांगने का कहता है।
इस बात पर दोनों भाइयों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है, जहां लियो रिवील करता है कि वो एरीज की नॉर्मा को लेके फीलिंग्स के बारे में जानता है। इससे पहले के बाद हाथापाई तक पहुंचती एरीज वहां से निकल जाता है। एरीज सीधा नॉर्मा के पास जाता है, पर वो उससे मिलने से इनकार कर देती है। एरीज एक पूरा दिन उसका इंतजार करता है, पर नॉर्मा अपने कमरे से नहीं निकलती। आखिर हार मान के वो नॉर्मा की ग्रैंड माँ के रिकॉर्डर में नॉर्मा के लिए एक मैसेज रिकॉर्ड करता है, जिसमें वो अपनी फीलिंग्स उसे बताता है। वहाँ से वापसी पे एरीज की मॉम उसे कॉल करके लियो को साथ लाने का कहती हैं। एरीज नाराजगी के बाद भी अपने भाई को नशे की हालत में क्लब से लेता वापस घर के लिए निकलता है। लियो एरीज से अपनी सारी गलतियों के लिए माफी मांगते हुए कहता है कि वो नॉर्मा के काबिल नहीं है, यानी वो एरीज को ग्रीन सिग्नल दे रहा है कि वो नॉर्मा को अपने दिल का हाल बता दे, पर शायद एरीज की जिंदगी में ये खुशी का दिन लिखा ही नहीं था। तभी एकदम उन दोनों का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे एरीज की मौत हो जाती है और लियो बुरी तरह जख्मी होता है। माछा जब नॉर्मा को इस बारे में बताती है तो वो नतीजे के बारे में सोचे बगैर बस एरीज के फ्यूनरल पे जाने को कहती है। जाने से पहले नॉर्मा की ग्रैंडमा उसे वही टेप रिकॉर्डर देती है जिसमें एरीज ने मैसेज रिकॉर्ड किया था। ब्रिज पे पहुंच के एकदम इनकी गाड़ी खराब हो जाती है। उसी दौरान नॉर्मा एरीज का मैसेज सुनती है जिसमें एरीज ने अपना प्यार कन्फेस किया हुआ था कि कैसे उसे पहली बार देख के ही नॉर्मा से पागलों वाला प्यार हो गया, पर वो अपने भाई की वजह से हमेशा चुप रहा। ये सब सुन के नॉर्मा की आंखें आंसुओं से भर जाती हैं। तभी वही बटरफ्लाई गाड़ी के शीशे पे आके बैठती है जो उस दिन एरीज के शोल्डर पे बैठी थी। उस बटरफ्लाई को फॉलो करते हुए नॉर्मा ब्रिज की दूसरी साइड चली जाती है, पर उसे कुछ नहीं होता। उसे लगता है जैसे एरीज वहाँ उसके साथ है। ये एक बहुत ही इमोशनल मोमेंट होता है, जिसके बाद नॉर्मा एरीज के फ्यूनरल के लिए जाती है। लास्ट सीन्स में हम देखते हैं कि नॉर्मा अब एक पायलट है जो प्लेन में बैठ के एरीज की पिक्चर अपने सामने लगाती है और उससे पूछती है कि वो फ्लाइंग के लिए तैयार है, ऐसे जैसे वो एरीज को हमेशा अपने पास महसूस करती हो। इसी मोमेंट पे मूवी एंड हो जाती है, पर वो कहते हैं ना कि सच्चा प्यार वही है जिसकी कोई मंजिल ना हो। Thank you for watching.